सो हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं क्रोनो कैरेक्टर के tips and tricks के बारे में। आप में से बहुत सारे बंदे बोल रहे थे कि भाई क्रोनो कैरेक्टर के tips and tricks के ऊपर वीडियो लाओ, तो फाइनली गाइस वो वीडियो आ चुका है। और इस टॉपिक पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन उस टाइम पे क्रोनो भाई साहब सिर्फ आए ही थे और उस टाइम पे मैंने जो tips and tricks बताया था वो बहुत ही ज़्यादा बेसिक था। लेकिन अभी वो कैरेक्टर स्किल भी चेंज हो चुका है, टाइम भी चेंज हो चुका है। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको जो भी tips and tricks बताने वाला हूँ वो बाकी सभी tips and tricks से हटके होने वाला है। और डेफिनेटली अगर आप आज के इस वीडियो के अंदर बताए गए सभी tips and tricks को यूज करेंगे तो आप आज के टाइम पे भी क्रोनो कैरेक्टर का बेस्ट यूज कर पाएंगे। तो इसीलिए गाइस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना। अब गाइस आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं बिल्कुल भी बेसिक टिप्स नहीं बताने वाला हूं कि भाई आपको सील्ड ऑन करके अपने टीममेट को रिवाइव देना है, आपको सील्ड ऑन करके अपने आप को मेडिकेट करना है, या फिर सील्ड ऑन करके आपको एनिमी को बाहर निकल के मारना है। ये भाई बहुत ही बेसिक टिप्स होता है, ये सभी को पता होता है नॉर्मली, ठीक है। लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं तीन tips and tricks बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा लेटेस्ट है, और अगर आप इन तीनों में से तीनों को ही यूज़ करेंगे तो आप आज के टाइम पे भी, जब क्रोनो कैरेक्टर का स्किल इतना चेंज हो चुका है, आज के टाइम पे भी आप क्रोनो कैरेक्टर का बेस्ट यूज कर पाएंगे। अब इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए आप लोगों ने लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर बताना स्टार्ट कर दिया था कि आप लोगों को इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, लेकिन अभी तक वीडियो नहीं आ पाया था क्योंकि भाई मैंने इसको पर्सनली टेस्ट नहीं किया था, पर्सनली इसके ऊपर मैंने कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया था। मैं जो भी चीज़ आपको बताता हूँ पहले खुद उसको ट्राई करता हूँ, खुद उसका एक्सपेरिमेंट करता हूँ, then आपको बताता हूँ कि भाई आपको वो चीज़ प्रैक्टिकली कैसे परफॉर्म करना है। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले उन tips and tricks को सोचा, उसको नोट डाउन किया एंड then उसको प्रैक्टिकली करके देखा कि भाई क्या वो सच्ची में वर्कआउट करता है, और अगर वर्क करता है तो आपको उसको कैसे परफॉर्म करना चाहिए। लेकिन गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से बहुत ही ज्यादा छोटा सा रिक्वेस्ट है कि भाई अगर आपको आगे जाकर ये वीडियो पसंद आता है या फिर यूजफुल लगता है तो वीडियो को एक लाइक और अपने एक दोस्त के साथ वीडियो को जरूर से शेयर करना। और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो भाई अगर मन करे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको हमारे चैनल के अंदर देखने को मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना यार। तो गाइस जो हमारा सबसे पहला टिप है, बेसिकली ये कोई ट्रिक नहीं है, ये एक टिप है कि भाई अगर आप क्रोनो कैरेक्टर को यूज करते हैं तो आपको नेडिंग कैसे करना है। तो बेसिकली गाइस जो नॉर्मल क्रोनो प्लेयर्स होते हैं वो नॉर्मली नेडिंग कैसे करते हैं, वो एनिमी के सामने अपना सील्ड ऑन करते हैं और सील्ड के अंदर एनिमी के सामने, एनिमी को सब कुछ दिख रहा होता है और उसके सामने ही वो अपने नेट को कुक करने लग जाता है, फिर सील्ड से बाहर निकल के उसको फेंक देते हैं। लेकिन यहाँ पर भाई एनिमी को साफ साफ दिख रहा होता है कि भाई आप नेट कुक कर रहे हो और उसके ऊपर नेट आने वाला है, तो वो भाई अपने आप को आसानी से बचा लेता है। लेकिन यहाँ पर आपको ये गलती नहीं करना है, कभी भी नेट करते टाइम आपको एनिमी के सामने एक्सपोज होने नहीं देना है। तो बेसिकली अगर आप लोग क्रोनो कैरेक्टर यूज करते हैं तो आपको नेडिंग कैसे करना चाहिए, तो अगर आप लोग क्रोनो कैरेक्टर यूज करते हैं तो सेफली नेट करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। तो देखो भाई सबसे पहले आपको एक ग्लू वॉल लगाना है, ठीक है।
अब यहाँ पर अगर आप चाहें तो ग्लू वॉल लगाने के बाद भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन अगर एनिमी भी आपके ऊपर नेड कर रहा है तो आपको ग्लू वॉल लगाने के बाद ChroNO CHARACTER का सील्ड ऑन कर देना है। अब सील्ड ऑन करने के बाद आपको ग्लू वॉल के पीछे रहना है और वहीं से नेड कुक करना है और सही टाइम आने पर आपको सील्ड से बाहर निकल के उसको फेंक देना है, यानी कि नेड को फेंक देना है। अब इससे होगा क्या कि भाई अगर आप ग्लू वॉल के पीछे रहेंगे तो एनिमी को पता नहीं होगा कि भाई आप लोग नेड कुक कर रहे हैं, और एकदम से जब उसके पास नेड आ जाएगा तो भाई उसको पता नहीं चलेगा और वो एकदम से फूट जाएगा, उसके ऊपर एटलीस्ट डैमेज तो आएगा ही। अब ऐसा करने से गाइस आप एनिमी के सामने एक्सपोज नहीं होते हैं तो उसको पता नहीं चलता कि भाई आप ग्लू वॉल के पीछे क्या कर रहे हैं। फिर एकदम से जब उसके ऊपर नेट आ जाएगा तो उसके पास कुछ करने को होगा नहीं, तो उसके बाद या तो वो नॉकडाउन हो जाएगा या फिर उसके ऊपर डैमेज आएगा। अब अगर उसके ऊपर डैमेज आता है, वो नॉकडाउन नहीं होता है, तो आपको तुरंत अपने सील्ड से निकल के उसको मारना है। अब ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना होता है कि भाई आपको सील्ड से निकलकर तुरंत उसको मारना पड़ता है, यानी कि आपको उसका लोकेशन पता होना चाहिए कि भाई एग्जैक्टली ये कहाँ पर है। और उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको यूज़ करना है मोको कैरेक्टर की स्किल को, यानी कि अगर आप ग्रेनेड का यूज़ करते हैं और ChroNO CHARACTER का यूज़ करते हैं तो आपको मोको कैरेक्टर का स्किल यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हमेशा गाइस ऐसा नहीं होता कि अगर आप ग्रेनेड कर रहे हैं तो सामने वाले एनिमी खत्म हो ही जाएगा या फिर नॉकडाउन हो ही जाएगा। कभी कभार उसको डैमेज पड़ता है, फिर उसको आपको निकल कर मारना पड़ता है। तो इस सिचुएशन में अगर आपके पास मोको रहेगा तो अगर ग्रेनेड से सामने वाले एनिमी के ऊपर डैमेज पड़ेगा तो वो जहां भी मूव करेगा या फिर जहां भी खड़ा होगा आपको उसका लोकेशन दिख जाएगा, जिससे आप आसानी से सील्ड से बाहर निकलकर उसको मार पाओगे। अब मेरे वाले क्लिप के अंदर भाई मुझे पता था कि भाई सामने वाला बंदा कहाँ पर खड़ा है, क्योंकि भाई मैं अपने दोस्त के साथ इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा था तो मुझे पता था कि उसका लोकेशन कहाँ पर है। लेकिन अगर आप लोग रैंक मैच या फिर टूर्नामेंट के अंदर इसको यूज करेंगे तो वहां पर आपको मोको यूज करना ही पड़ेगा। सो गाइस जो हमारा अगला ट्रिक है ना वो एक काफी ज्यादा यूजफुल ट्रिक है और बहुत सारे बंदे इसको यूज करते भी हैं, और आपको अगर इसको यूज करना है तो बहुत ही सोच समझकर और बहुत ही चालाकी से यूज करना पड़ेगा। तो बेसिकली गाइस नॉर्मली होता क्या है कि जब भी एनिमी हमको डैमेज देते हैं ना तो हम लोग सील्ड को ऑन करके उसके अंदर ही वेट करते हैं कि भाई एनिमी सील्ड के अंदर आएगा तब मैं उसको मारूंगा। लेकिन आपको ये गलती नहीं करना, आपको क्या करना है, आपको सील्ड को ऑन करके सील्ड से थोड़ा सा पीछे की तरफ बाहर निकल जाना है। अब इसके बाद जैसे ही आपका एनिमी आपके सील्ड के अंदर आता है आपको मारना है, क्योंकि भाई उसने आपको डैमेज दे रखा होगा तो ऑब्वियसली वो आपके ऊपर रश करेगा, सील्ड के अंदर आएगा ही। तो जैसे ही गाइस वो सील्ड के अंदर आएगा वो फ्री फायर करेगा, क्योंकि भाई आप सील्ड के अंदर तो रहेंगे नहीं, और इससे उसका मैगजीन खाली हो जाएगा। और जैसे उसका मैगजीन खाली हो जाए तुरंत आपको सील्ड के अंदर घुसना है और उसको मार देना है। अब इस ट्रिक को यूज करने के लिए भाई आपको एक चीज बहुत ही ध्यान से नोटिस करना है कि भाई जब एनिमी आपके सील्ड के अंदर आए तो उसका या तो मैगजीन खत्म हो जाए या फिर उसका हाफ मैगजीन खत्म हो जाए, उसके बाद आपको सील्ड के अंदर जाना है। क्योंकि अगर एनिमी का मैगजीन खाली नहीं होगा, उसने फायर नहीं किया होगा और उससे पहले ही आप सील्ड के अंदर घुस जाओगे तो एनिमी भी आपको मार सकता है। तो इस चीज का भाई ध्यान रखना कि एनिमी का एटलीस्ट हाफ मैगजीन तो खाली हो ही जाए, उसके बाद ही आपको सील्ड के अंदर जाना है। सो गाइस जो हमारा लास्ट ट्रिक है ना वो सबसे बेस्ट ट्रिक है और मेरा फेवरेट ट्रिक है। तो बेसिकली गाइस इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर गाइस अगर आपको एनिमी डैमेज देता है तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ग्लू वॉल लगाना है, उसके बाद अपना सील्ड ऑन करना है और सील्ड ऑन करने के बाद ग्लू वॉल के पीछे आपको दो तीन लैंडमाइन लगाकर सील्ड से बाहर निकल जाना है। अब इस सिचुएशन में गाइस एनिमी आपके सील्ड के अंदर आएगा आपको मारने के लिए, और जैसे वो सील्ड के अंदर आएगा आपका लैंडमाइन एक्टिवेट हो जाएगा और वो डैमेज हो जाएगा या फिर नॉकडाउन हो जाएगा ईजिली। और इस ट्रिक को यूज़ करने के लिए गाइस आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई जिस साइड एनिमी हो आपको उसी साइड एक्जैक्टली ग्लू वॉल लगाना है, जिससे कि ग्लू वॉल के पीछे आप लोग जो लैंडमाइन लगाओ वो एनिमी को सामने से ना दिखे। तो बेसिकली गाइस ये थे तीन tips and tricks जो कि यार काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट tips and tricks है। और अगर आप इन तीनों को ही यूज़ करेंगे तो देखो भाई इसके अलावा बहुत सारे tips and tricks होते हैं जो कि बहुत ही बेसिक होते हैं, उनके बारे में मैंने बात नहीं किया है, लेकिन जो आपको यूज़ करना चाहिए जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है, जो कि बहुत कम बंदे यूज़ करते हैं, उसी के बारे में मैंने आज के इस वीडियो के अंदर बताया है। और अगर आप लोग इसको यूज़ करेंगे ना तो आप Chrono CHARACTER का एक प्रो यूजर बन जाओगे। तो बस यार आज के इस वीडियो के अंदर यहीं तक था। I hope कि आपको सभी के सभी tips and tricks पसंद आया होगा। तो भाई अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, tips and tricks पसंद आया हो, तो वीडियो को एक लाइक कर देना, एक शेयर कर देना अपने दोस्तों में। और अगर आप चैनल पे नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर देना हमारे ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।